ओके दोस्तों तो हम लोग दूसरा कोशन देखते हैं Explain pollutant sources and effects on man हम लोग देखेंगे कि कौन-कौन से pollutant होते हैं उसका क्या-क्या source होता है और उसका क्या effects होता है ये कोशन आपको GBCB में से एक कोशन तो आना ही है कोई रोक नहीं सकता है First pollutant की बात कर रहे है हम लोग sulfur dioxide तो sulfur dioxide सबसे ज़्यादा कहां से निकलता है जब हम लोग fossil fuel को बंड करते हैं तो उससे हमारा sulfur dioxide निकलता है दूसरा हमारा कौन-कौन सा source हो सकता है thermal power plant भी source हो सकता है chemical plants भी हमारे sulfur dioxide निकलते हैं तो यह सब हमारा source दिया जाएगा तो उसका effects क्या होता है तो एक effect क्या होता है हमारा respiratory irritation problem asthma problem यह सब किससे होता है हमारा sulfur dioxide से अगर मान लीजिए हमारा concentration of sulfur dioxide atmosphere में चादा है तो उनमें क्या-क्या effect हो सकते है man को respiratory problem मतलब सांस लेने में दिक्कत हो सकता है asthma जैसे danger बिमारी हो सकती है फिर दूसरा क्या हो सकता है it increases the breathing rate मतलब हमारे जो सांस लेते हैं उसकी rate क्या हो जाती है बढ़ जाती है तो यह भी effect हो सकता है हमारा sulfur dioxide से फिर हमारे body में oxygen की कमी भी हो सकती है वो सब sources किसके करण से हो सकता है तो sulfur dioxide से हो सकता है पिर दूसरा क्या है हमारा carbon monoxide carbon monoxide सबसे ज़्यादा कहां से निकलता है vacuum emissions से जो जैसे हम लोग गारी चलाते हैं bike चलाते हैं car चलाते हैं उससे सबसे जयादा हमारा क्या निकलता है carbon monoxide तो आपको source तो हमारा बहुत सारा, जैसे हम लोग coal जलाते हैं, उससे भी carbon monoxide निकलता है, लेकिन option में आपको दिया रहेगा, burning of coal, vehicle emission, तो आपको सबसे पहले क्या tick मारना है, vehicle emission, अगर लिखता है both A and B, तो आपको tick मारना पड़ेगा both A and B, अगर सिर्फ दोनों में से एक मारना तो आपको क्या लिखना है, vehicle emission, यही option आपको tick मारना है, फिर carbon monoxide से क्या-क्या effects हो सकता है, तो it reduces oxygen carrying capacity of the blood, मतलब क्या होगा हमारा, कि हमारे blood में क्या होगा, कि oxygen carrying capacity कम हो जाएगी,